जय मसीह की दोस्तों, मेरा नाम पास्टर अनिल कोचर है और मैं बॉम्बे में रहकर परमेश्वर की सेवा करता हूं। धन्यवाद देता हूं परमेश्वर से कि मैं परमेश्वर के वचनों को आपके साथ रोज बांटता हूं। तो दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यशायाह की पुस्तक, उसका 26वां अध्याय और उसका 21वां वचन। वचन कहता है, क्योंकि देखो यहोवा अपने स्थान से पृथ्वी के निवासियों को उनके अधर्म का दंड देने के लिए चला आ रहा है। तब पृथ्वी अपने ऊपर बहाए गए लहू को प्रकट करेगी और घात किए हुओं को छिपा न रखेगी। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरे हर वचन में शिक्षा है और सत्यता है, ज्ञान है। दोस्तों, ये वचन हमें क्या बता रहा है? ये वचन हमें अंतिम समय के बारे में बता रहा है। अंतिम समय को हम कैसे जानें दोस्तों? अंतिम समय को जानने के लिए हमें Bible को जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों, परमेश्वर ने इस पूरी पृथ्वी को, इस पूरी पृथ्वी को, सृष्टि को 7 दिन में बनाया, यानी कि 6 दिन में उसने पृथ्वी की रचना की और 7वें दिन उसने विश्राम किया। यानी कि हर समय सुनिश्चित है, हर समय जो भी बनाया गया है वो सुनिश्चित है और हर समय परमेश्वर की ओर से प्रकट है। हालेलुया। Bible कहती है कि पृथ्वी का 1000 वर्ष स्वर्ग का एक दिन होता है। हालेलुया। इसका मतलब परमेश्वर ने जो सृष्टि बनाई है वो 6 दिन में बनाई है, 7वें दिन विश्राम किया है। इसके लिए इसका मतलब पृथ्वी को परमेश्वर ने 7000 वर्ष दिए हैं। देखिए दोस्तों, परमेश्वर का हर काम पूर्ण निश्चय और सिद्धता के साथ होता है। परमेश्वर ने सृष्टि समय पर बनाई, उसको देखा, उसे अच्छा लगा। यीशु मसीह का आना निश्चित था, यीशु मसीह का जाना निश्चित था और यीशु मसीह का दोबारा आना भी निश्चित है। इस तरह से अगर हम देखेंगे तो आदम से इब्राहिम तक 2000 साल हुए हैं, इब्राहिम से यीशु मसीह तक 2000 साल हुए हैं और यीशु मसीह से अब तक 2017 साल हुए हैं। इसका मतलब अब तक जब से पृथ्वी बनी है 6017 साल हो चुके हैं। हालेलुया। इसलिए दोस्तों, न्याय का दिन बहुत निकट है। इस समय ये वक्त जो चल रहा है ये अनुग्रह का वक्त है, ये परमेश्वर की कृपा का वक्त है, उसके सब्र का वक्त है, क्योंकि वो सब्र किए हुए स्वर्ग में बैठा हुआ इंतजार कर रहा है कि मेरे बच्चे जिनको मैंने चुना है वो अभी भी जाने, वो अभी भी पश्चाताप करें और परमेश्वर के सामने आए, परमेश्वर के करीब आए, परमेश्वर के सामने नतमस्तक हों और उसको अपने आप को दे दें। हालेलुया। ये वक्त है, ये वक्त है जब गुप्त आगमन कभी भी हो सकता है, यानी कि रैप्चर कभी भी हो सकता है। उस रैप्चर के लिए हम तैयार रहें। Bible कहती है, परमेश्वर की शिक्षा कहती है, यीशु का आगमन कहता है, यीशु मसीह का त्याग कहता है, यीशु मसीह का बलिदान कहता है, यीशु मसीह का मरना और यीशु मसीह का जीना, उठना ये कहता है कि परमेश्वर यीशु कभी भी आ सकता है और जब वो आएगा तो न्यायाधीश के रूप में आएगा। जो पृथ्वी श्रापित थी आदम की वजह से, उस पृथ्वी का श्राप दूर हो जाएगा और वो, वो न्याय, परमेश्वर पृथ्वी का न्याय करेगा। जो लहू पृथ्वी पर बहाया गया है उसका न्याय होगा। हालेलुया। दोस्तों, मैं जब Bible को पढ़ता हूँ और इस अंतिम समय के बारे में सोचता हूँ तो मुझे बहुत ही, बहुत ही व्याकुलता होती है, क्योंकि जब यीशु, अब जब यीशु आएगा तो न्यायाधीश बनकर आएगा। हमारे सामने अब तक यीशु का रूप क्या है? एक न्याय के बारे में। वो अभी भी परमेश्वर के पास बैठा हुआ, परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा हुआ मध्यस्थी कर रहा है हमारे लिए, हमारे लिए प्रार्थना कर रहा है कि हमारे बच्चों को परमेश्वर बचाए, हमारे लिए प्रार्थना कर रहा है कि हम किसी संकट में ना आए, हम किसी आजमाइशों में ना आए और हम परमेश्वर के योग्य बन जाएं। लेकिन जब गुप्त आगमन के बाद जब हम स्वर्ग में जाएंगे परमेश्वर के पास और न्यायाधीश बनकर जब वो मोहर खोलेगा तो पृथ्वी का न्याय होगा। मैं पढ़ रहा था प्रकाशित वाक्य, प्रकाशित वाक्य छह का उसका तीसरा वचन कि जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे प्राणी को यह कहते सुना, आ। तब लाल रंग का एक और घोड़ा निकला। उसके सवार को यह अधिकार दिया गया कि वो पृथ्वी पर से मेल मिलाप उठा ले कि लोग एक दूसरे को घात करें, और उसे एक बड़ी तलवार दी गई। Praise the Lord. ये कौन कर रहा है? ये यीशु मसीह कर रहा है। यीशु मसीह पहला, यीशु मसीह ने दूसरी मोहर खोली और आज्ञा दी। यीशु मसीह ने उस समय जब गुप्त आगमन के बाद जब वो महाकाल महासंकट का समय पृथ्वी पर आएगा तो यीशु मसीह धरती से मेल मिलाप उठा लेगा। कौन उठा लेगा? मेल मिलाप। जिस मेल मिलाप को करने के लिए यीशु मसीह ने अपना बलिदान दिया था, जिस मेल मिलाप को करने के लिए यीशु मसीह ने त्याग दिया था, यीशु मसीह उस मेल मिलाप को धरती से उठा लेगा। क्यों? क्योंकि न्याय का वक्त आएगा, क्योंकि न्याय होगा, न्याय होगा। और Bible कहती है कि जो लोग, जो लोग आपको जानते हैं, जो लोग आपके पड़ोसी हैं, जो आपके भाई हैं, बहन हैं, एक दूसरे को घात करेंगे। क्यों? क्योंकि मेल मिलाप उठा लिया गया है। आज क्या है धरती पर? मेल मिलाप। दोस्तों, अगर आज आप, आ, आज आपका पड़ोसी आता है, आज आपकी बहन आती है, आज आपका कोई राहगीर, आपका कोई अजनबी आपकी सेवा करता है, आपकी सहायता करता है, तो ये समझ लीजिए, ये जान लीजिए कि वो यीशु मसीह है उसके अंदर। वो यीशु मसीह है जो आपकी सेवा कर रहा है, वो यीशु मसीह है जो उसके द्वारा आपके संग मेल मिलाप कर रहा है। क्योंकि यीशु मसीह ने हमें मेल मिलाप की सेविकाई दी है, क्योंकि परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें मेल मिलाप की सेविकाई दी है। हालेलुया। इसलिए हमें उस मेल मिलाप के अनुसार चलना है, लेकिन हमें उस मेल मिलाप के साथ चलते हुए परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं भूलना है, परमेश्वर के प्यार को नहीं भूलना है, परमेश्वर की कृपा को नहीं भूलना है। इसलिए रैप्चर का समय, गुप्त आगमन का समय बहुत ही निकट है और उस, उस समय के लिए हमें अपने आप को तैयार करना है कि हम इस गुप्त आगमन में जाएं, नहीं तो नहीं तो न्याय के दिन, संकट के समय, महासंकट के समय सर्वनाश होगा। लोग रह नहीं पाएंगे, आपके अपने आपको खाएंगे, आपके अपने आपको घात करेंगे। दया करिए पर परमेश्वर की दया जो इस समय हमारे साथ है, हम उसको बना के रखें। तो दोस्तों, इस अंतिम समय में हम याद करें कि परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर का आगमन, परमेश्वर की, की जो आज्ञा है, परमेश्वर की जो कृपा है, परमेश्वर का जो अनुग्रह है, हम उस उसकी कीमत को समझें और उस अनुग्रह को जाने ना दें और अपने आप को परमेश्वर के योग्य बना के रखें। आइए हम सब प्रार्थना करते हैं कि पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम के लिए। तू महान है परमेश्वर। हम इस अंतिम समय में तेरी कोई भी आज्ञाओं से टले नहीं, हम तेरी कोई भी आज्ञाओं को, हम, हम तेरी हर आज्ञा को माने परमेश्वर, चाहे हमारा कोई रिश्ता रहे या ना रहे, लेकिन तेरी आज्ञा, तुझसे जो हमारा रिश्ता है वो मजबूत रहे, तुझसे जो हमारी वाचा है वो बनी रहे, तुझसे जो हमारा कहना है, तुझसे जो हमारी परमेश्वर प्रार्थना है वो हमेशा बनी रहे और तेरी कृपा हम पर ही हुई रहे। Yeshu Masih के पवित्र सामर्थ्य नाम से हर सुनने वाले भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूं, धन्यवाद देता हूं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन।